अस्सलाम वालेकुम। ख़ास तौर पे ACCA स्टूडेंट्स और ICMA स्टूडेंट्स, मैं इन दो स्टूडेंट्स से मुखातिब हूँ। वैसे हम चार्टर्ड अकाउंटेंसी के बारे में ज़्यादा बात कर रहे होते हैं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि कुछ ना कुछ बाकी जो फील्ड्स हैं उनको भी टच किया जाए। तो अभी मैं ये बात करने वाला हूँ कि ACCA के जो स्टूडेंट्स हैं वो किस तरह से audit firms हों या ऑर्गेनाइजेशंस हों, वो अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपने आप को लाइक डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से अडॉप्ट करें और उनको अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करें। तो आपसे रिक्वेस्ट होगी कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को भी बहुत गौर से देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको पता है कि पेपर पास करना इज़ फर्स्ट प्रायोरिटी, आपने अपने पेपर्स को ही फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है और इनको पास करना है। लेकिन अगर इस एरा में देखा जाए कि जिस तरह के पिछले दो साल को आप एनालाइज करो तो सिर्फ पेपर पास करना ही बाकी नहीं है, आपको काफ़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है, डिफरेंट फर्म्स में अप्लाई करना पड़ता है, इंटरव्यूज़ देने पड़ते हैं, रेफरेंसेस एंड ऑल that, ये आपको बेहतर पता है। ठीक है, मैं मुझे अभी ये बातें बताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत डिटेल में पहले डिस्कशन कर चुके हैं। लेकिन वो क्या ऐसा तरीका है, अगर उसके ऊपर आप अमल करो तो आपके चांसेस ब्राइट हो सकते हैं। तो स्पेशली ACCA, ICMA, ये दो जो स्टूडेंट हैं इन बैकग्राउंड के, वो देखिएगा कि आपने डेली बेसिस पे एक घंटा अपने ऊपर इन्वेस्ट करना है ऑन स्किल्स। और ये स्किल्स कौन सी हैं, इसको नोट करें। पहले नंबर पे Excel फॉर Auditors. अच्छा, यहाँ पे अपने यहाँ पे एक मिथ है, वो भी क्लियर कर दूँ। लोग समझते हैं कि हाँ एक्सेल का कोर्स करना है, ये तो बड़े सिंपल से कर लेते हैं, फार्मूलाज एंड ऑल that. भाई देखें, वो एक्सेल जो कि हमारे अकाउंट्स, फाइनेंस, ऑडिट में यूज़ होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल डेटा एनालिसिस है, डैशबोर्ड रिपोर्टिंग है, पावर क्यूरी है, जो audit firm में जो यूज़ होती हैं चीज़ें जिससे आपको फ़ायदा भी हो, वो आपने एक्सेल करना है। दूसरे नंबर पे प्रिपरेशन ऑफ Financial Statements, यहाँ पे भी एक मिथ है। मैं जब फर्म में जाने लगा तो मैंने कहा यार ये तो सब कुछ पढ़ के गया मैं, ये मुझे सब कुछ आता है कि किस तरह से Financial Statements बनानी है, ये तो कोई मसले वाली बात नहीं, हलवा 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 टाइप होगा ना। लेकिन देखें, Financial Statements बनानी है, इसमें नोट्स के बैक एंड पे वर्किंग किस तरह से है, इनको लिंक किस तरह से करना है, डिस्क्लोजर्स किस तरह से होंगे, इसमें चेक लिस्ट किस तरह से होगी, एंड बाकी कंपनीज एक्ट की बात की जाए, IFRS की इम्प्लीमेंटेशन की जाए, तो ये सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं जिसमें प्रैक्टिकल एक्सपोजर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और यही सीखते सीखते कम से कम मुझे एक डेढ़ साल लग गया था अपनी बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करते हुए। ठीक है, एक ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरे नंबर पे Financial Modeling and Valuation। जब ये आप दो कोर्सेज सीख लो, एक्सेल भी और प्रिपरेशन ऑफ Financial Statements भी, तब आपको Financial Modeling and Valuation की जानिब जाना चाहिए, जिसमें आप ये देखते हो कि कंपनी को हमने वैल्यू किस तरह से करना है। अगर उसने कोई नया सेगमेंट स्टार्ट करना है, कोई प्रोडक्ट लॉन्च करनी है, कोई आ, कुछ भी उसने नया प्लान करना है वैल्यूएशन के हिसाब से, तो उसको वैल्यू किस तरह से किया जाए, उसमें क्या क्या इन्वॉल्व होंगी फाइनेंस के रेलिवेंट से, तो उसमें मॉडल्स बनाए जाते हैं, कंपनी को वैल्यू किया जाता है, काफ़ी एनालिसिस रिक्वायर्ड होते हैं। तो फिर आपको ये तीन जो मैंने आपको कोर्सेज बताए, number one Excel, preparation of Financial Statements and number three Financial Modeling and Valuation. तो ये तीनों कोर्सेज आपको सीखने हैं। ये सीख जाओगे आप सीवी पे मेंशन करो कि हाँ, और उनमें भी मेंशन करो सीवी पे मैंने इस कोर्स में क्या क्या कवर किया है, अगले में क्या क्या कवर किया है, तीनों में क्या क्या कवर किया है, कि जब आप इंटरव्यू देने बैठो तो वो वैल्यू ऐड कर सके और इंटरव्यूअर जाने कि हाँ ये बंदा वही काम करके आ रहा है जो मुझे प्रैक्टिकली थोड़ा सा रिक्वायर्ड है। मैं ये नहीं समझ रहा कि वो बिल्कुल चैम्पियन बन के आएगा, लेकिन एक्सपोजर लेके आ रहा है तो मेरे लिए और ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है यहाँ पे। और इसी को अगर आप अर्निंग की तरफ लेके जाना चाहो तो ये बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जाके देखना कि किस तरह से पचास पचास हज़ार एक एक लाख रुपए के प्रोजेक्ट्स होते हैं Financial Modeling एंड Valuation के, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने के। Excel तो एक बिगनर्स के लिए ठीक है, लेकिन ये तीन कोर्सेज का जो कॉम्बिनेशन है ना, ये बहुत ही हाई लेवल और वेल रिकमेंडेड है ICMA ACCA students के लिए कि अगर वो किसी अच्छी जगह पे अपनी अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं, अर्निंग्स की अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं। अच्छा, ये कोर्सेज अभी करने कहाँ से हैं भाई? जहाँ से आपको दिल करता है करने, जो आपको बेहतर अपॉर्चुनिटी लगती है कि ये ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड कर रही है, तो आपको विदाउट एनी बात सोचे वो आपको साठ मिनट डेली बेसिस पे देने ही देने हैं, ठीक है। और अगर आप हमसे करना चाहते हैं, ज़रूर हम आपको ये ट्रेनिंग्स प्रोवाइड कर सकते हैं। और हमारे माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फीडबैक है हमारे स्टूडेंट्स का, वो आप देखिएगा और आपको वो फॉर्म डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप ज़रूर वो फिल करें और आपको इंशाल्लाह बेस्ट ट्रेनिंग्स प्रोवाइड की जाएंगी। और देखिए, जहाँ से मर्ज़ी करने, मैं दोबारा बता रहा हूँ, ये ना समझिएगा, लेकिन ये ज़रूर आपने करना है। अगर आपने मीट करने हैं स्टैंडर्ड्स को, अपने आप को अगर डिस्टिंग्विश करना चाहते हो तो ये करने होंगे आपको, क्योंकि जो हमने चीज़ें लैक की वो आपने लैक नहीं करनी। और ये आपको बेहतर पता भी चल रहा होगा मार्केट में आजकल क्या चल रहा है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, ये मेरी सजेशंस भी अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है और वो फॉर्म आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अस्सलाम वालेकुम।